माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की प्रयागराज में शनिवार देर शाम पुलिस की मौजूदगी में गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस घटना के बाद Uttar Pradesh सरकार पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इसी कड़ी में AIMIM chief और हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन Owaisi ने भी योगी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि यूपी में बीजेपी की सरकार कानून के तहत नहीं बल्कि बंदूक के दम पर चल रही है।
वाकया हुआ है सर इलाहाबाद प्रयागराज में, पुलिस सिक्योरिटी के बीच में पुलिस कस्टडी में दो एक्यूज थे, उनको पॉइंट ब्लैंक से शूट कर दिया गया, दोनों की डेथ हो गई है। काफी हाई प्रोफाइल मामला था। इस पूरे मामले को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैंने शुरू से आपसे कह रहा था कि Uttar Pradesh में बीजेपी की सरकार रूल ऑफ लॉ के तहत सरकार को नहीं चला रही है, बल्कि रूल बाय गन को चला रही है। और ये पिछले 2017 से जब से बीजेपी की गवर्नमेंट बनी,
Owaisi ने कड़े शब्दों में घटना की निंदा करते हुए कहा कि ये एक कोल्ड ब्लडेड हत्या थी। घटना कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ा करती है। Owaisi ने सीएम योगी से लेकर नरेंद्र मोदी तक पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अतीक अशरफ की हत्या की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की है, इसलिए उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। Owaisi ने सुप्रीम कोर्ट से स्वतः संज्ञान लेकर मामले की जांच करने की भी गुहार लगाई है। AIMIM chief ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की बनाई जांच समिति में यूपी का कोई अधिकारी नहीं होना चाहिए।
तो हम यह डिमांड करते हैं कि ये पूरी जिम्मेदारी Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री पर आती है, क्योंकि उन्होंने Uttar Pradesh की विधानसभा में खड़े होकर कहा था कि मिट्टी में मिला देंगे। देखो, आपने ये कहा ना, ये कोई जबान है एक देश के सबसे बड़े प्रदेश के मुख्यमंत्री की, जो बीजेपी के लोग उनको नरेंद्र मोदी के बाद या उनसे पहले प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, शायद 2024 में बना देंगे या 29 में, नहीं मालूम, या प्रोजेक्ट कर देंगे। ये जबान है, एक मुख्यमंत्री की जबान होती है क्या? बताइए आप। नहीं, एक मिनट सुनिए, मुझे मुकम्मल करने दीजिए, मुझे मुकम्मल करने दीजिए। हम डिमांड ये करते हैं कि Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री इस्तीफा दें। दूसरा, में डिमांड करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट एक इन्वेस्टिगेशन टीम को बनाए, सुमोटो सुप्रीम कोर्ट ले, हम प्लीड करते सुप्रीम कोर्ट से। ये उसी वक्त रुकेगा, जब नहीं रुकेगा वरना ये चलता रहेगा, तो 4 दिन 5 दिन के बाद फिर शुरू हो जाएगा। और वो इन्वेस्टिगेशन टीम में सुप्रीम कोर्ट उन लोगों को रखे जिनका ताल्लुक Uttar Pradesh से ना हो, क्योंकि ऊपर से लेकर नीचे तक इसमें लोग होंगे। कहां से इनको हथियार आया, किसने कहा उनको वहां पर जाओ, किसने उनको इस तरह की बातें कही, ये सब चीजें निकलनी चाहिए, टाइम बाउंड। और दूसरी चीज, संविधान में आर्टिकल 311 है और आर्टिकल 311 के तहत उन तमाम पुलिस ऑफिसर्स को निकालना चाहिए नौकरी से।
सस्पेंशन नहीं बल्कि अंडर आर्टिकल, संविधान के आर्टिकल 311 के तहत उनको सर्विस से निकालना चाहिए। जब इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट आ जाएगी टाइम बाउंड मैनर में। सुप्रीम कोर्ट के पास ये एक्स मुस्लिम एक्स एमपी गए थे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि
पीएम मोदी पर हमला करते हुए Owaisi ने कहा कि जहां से प्रधानमंत्री सांसद हैं उस प्रदेश में क्या हो रहा है। भारत का हर नागरिक इस घटना के बाद गैर महफूज और कमजोर समझ रहा है।
प्रधानमंत्री से पूछना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री जी आप कुछ बोलेंगे या नहीं बोलेंगे? प्रधानमंत्री भाषण में बोलते हैं कि मेरी सुपारी ली गई। अब बताइए क्या हो रहा है आपके प्रदेश में जहां से आप एमपी हैं, क्या हो रहा है बताइए ना। G20 होने जा रहा है देश में, क्या ये हर भारत का वो नागरिक अपने आप को गैर महफूज और कमजोर समझ रहा है कल के इस वाकये के बाद।
Owaisi ने कहा कि आप गोली मारकर धार्मिक नारे क्यों लगा रहे हैं? इनको आतंकी नहीं कहेंगे तो क्या देशभक्त कहेंगे? क्या बीजेपी फूल का हार पहनाएंगे? जो लोग एनकाउंटर का जश्न मना रहे थे, शर्म से डूब मरो तुम लोग। आपको बता दें कि हमलावरों ने अतीक अहमद और अशरफ को एक के बाद एक कई गोलियों से भूनने के बाद जय श्री राम के नारे लगाए थे और सरेंडर किया था। इसी पर Owaisi ने बीजेपी पर निशाना साधा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।